एक बड़ा सा गाव था जहां अधिकतर खेतीबाडी करने वाले किसान रहा करते थे। वहीं गाव के पास ही घने जंगलों के बीच पीपल के पेड में एक भूत रहा करता था। भूत दिन भर तो गायब रहता, लेकिन रात होते ही वह गाव वालों को खूब परेशान किया करता था। भूत के डर से शाम होते ही। गाव में संदाटा फैल जाता और रात को कोई भी घर से बाहर नहीं निकला करता था। एक बार भूत से परेशान गाव के लोगों ने एक बहुत बड़े साधू को गाव में बुलाया और उनसे अपनी समस्या का निदान करने के लिए गुजारिश की। गाव वाले साधू को उस पेड के पास ले जाते हैं, जहां भूत का वास होता है। साधू अपने जब और तब से भूत को काबू करने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वहां उसके हाथ नहीं आता। अंत में साधू भूत पर काबू पाने की युकती निकाल लेता है और सब गाव वालों से कहता है कि ये भूत केवल रात के अंधेरे में निकलता है, जिसका अर्थ है कि इसे दिन की रोश्णी से डर लगता है और रोश्नी के सहारे ही भूत से छुटकारा पाया जासकता साधू की बात सुनकर सभी गाव वाले मिलकर एक योजना बनाते हैं रात को जब भूत पेड़ से निकलकर गाव में प्रवेश करता है तो किसान हाथों में मशाल लिये चारों और उजाला कर देते हैं रोशनी को देखकर भूत दर जाता है और वापस पेड़ की ओर भाग जाता है वहीं गाव वाले भी उसके पीछे-पीछे पेड़ के पास पहुँच जाते हैं रोशनी में साधू भूत को पेड़ से बांध देता है और फिर गाव वाले भूत को उस पेड़ के साथ ही जला देते हैं इस तरह से गाववानों को भूत की समस्या से निजात मिल जाता है दोस्तो समस्या चाहे कैसी भी हो अगर बुद्धी का प्रयोग किया जाए तो उससे निजात पाया जा सकता है